दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वलो यदि आपके SP reimburse के अंदर अपना bank account है तो आप किस परकार से गर बेटे अपने ant hope機 दोरा अपने balance की द्यांतकारी निकाल सकते हैं और इसके साथ में दोस्तो यदि आप अपने bank का mini statement निकालना चाहते हैं तो आप गर बेटे bank का मिनी स्टेटमेंट भी निकाल सकते हैं इससे पहले दोस्तों आपसे में एक चोड़ी से रिक्वेस्ट है यदि आपने अभी तक हमाई YouTube चैल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस रेड कलम के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके आप हमाई YouTube चैल को सब्सक्राइब कर दीजिए जो की बिल्कुल फ्री है तो दोस्तों आपको पते हुआ यदि आप अपने SBAI बैंक का बैलन्स चेक करना चाहते है या फिर मिनी स्टेटमेंट निकालना चाहते है इसके लिए सबसे पहले आप Google के अंदर जाके SBAI का कोई नंबर सर्ज करते है और उस नंबर के दुरू दोस्तों आप उस पर मिस्कॉर करते है या मैसेज करते है फिर भी आपको अपने बैंक बैलन्स की दंका ही नहीं मिलती है और नहीं आपको मिनी स्टेटमेंट मिलता है पर इस वीडियो के तुरू आप जान सकते हैं आप किस परकार से केवल एक मैसेज के द्वारा आप अपने बैंक का बैलन्स चेक कर सकते हैं और साथ में आप अपने bank account का mini statement निकाल सकते हैं तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको मैं वीडियो के description में एक link दिके देगी आपको उस पर click करना है उस पर click करने के बाद दोस्तों आप इस site के अंदर आ जाते हो यहां से दोस्तों आप पता कर सकते हैं कि आप किस परकार से अपने bank balance की जांते हैं निकाल सकते हैं और आप किस परकार से अपना mini statement निकाल सकते हैं तो इसके लिए दोस्तों आप दिश सकते हैं या पे हमें सबसे पहले एक नंबर पर अपना जो bank account है उसको हमें register करना पड़ेगा तो register करने के लिए सबसे पहले आपको अपने end of will के अंदर उसी नंबर से आपको अपना number register करना आना है जिससे कि आपने bank account को register किया हुआ है तो जबसे पहले आपको message के अंदर लिखना है REG और ये आपको capital में लिखना है और उसके बाद आपको space करके अपना जो bank account है उसका या पे आपको number लिखना है और उसके बाद दोस्तों आपको इस number पर उस message को send करना है और सेन करने के बाद दोस्तों यदि आपका नंबर रेजिटर हो जाएगा तो आपको सबसे पहले एक मैसेज मिलेगा जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपका नंबर रेजिटर हो चुका है और यदि आपका नंबर पहले ज़े रेजिटर है तो आपको वाफ़े मेसेज मिल जाएगा कि आपका नंबर पहले ज़े रेजिटर है यदि दोस्तों आपका नंबर पहले ज़े रेजिटर है या फिर रेजिटर हो चुका है फिर यदि आप अपना balance की जानकार निकलना चाहते हैं तो आप इस number पर miss call कर सकते हैं जिससे कि आप अपने balance की जानकार निकल सकते हैं यदि आप यहां से message करना चाते तो आप उसी नमबर पर message भी कर सकते हैं और यदि दोस्तों आप mini statement निकलना चाते हैं तो आपको इसी नमबर पर आपको message करना है जो कि आपको type करना है mstmt और यह दोस्तों आपको capital में type करना है और capital में टैप करके आपको इस पर message करना है जिससे ये आप अपना mini statement निकाल सकते है और इसी परकासे दोस्तों यदि आप अपने जो ATM card को block करना चाहते हैं तो आप इस number पर message करके इसको यासे block भी करा सकते हैं और यदि आप अपना home card लेना चाहते हैं और यदि दोस्तों आपको किसी भी परकार की कोई और help चाहिए तो आप इस number पर call कर सकते हैं या फिर message भी कर सकते हैं तो दोस्तों आप देश सकते हैं मैंने याप अपने number को पहले से register किया हुआ था यदि दोस्तों आप भी अपने bank balance की जंते निकलना चाहते हैं तो इसके लिए दोस्तों आपको उसी number पर miss call करना है तो दोस्तों आप देश सकते हैं यदि आप अपने bank balance की जंते निकलना चाहते हैं आप call करना है और call करने के बाद आपका जो call है वो automatic यापकर cut हो जाएगा और cut होने के बाद अब यहाँ से आप जो message मिल जाएगा जिससे कि आप पता कर सकते कि आपका balance कितना है तो दोस्तों आप देश सकते मुझे यापन यूव message मिल चुका है जिससे कि मैंने इसको miss call किया अब मैं इसको open करता हूँ तो दोस्तों आप देश सकते मुझे यापना जो bank balance से वो यापन पर सो हो जाता है तो इस परका से दोस्तों आप अपने number को register करके आप अपने bank balance के जानकार ही निकाल सकते हैं तो दोस्तों उमिद करता हूँ कि आपको video पसंद आया होगा यदि आ subscribe करने के बाद अब यह पर आपको जो bell का icon यह हुआ है आपको इस पर click करना है जिससे कि आपको मैं जितने भी latest video है उन सब का notification पहल के द्वारा मिल जाएगा thank you